भाजपा ओबीसी मोर्चा के राष्ट्रीय महामंत्री और बिहार भाजपा प्रवक्ता डॉक्टर निखिल आनंद ने नीतीश कुमार द्वारा कुढ़नी में चुनाव प्रचार के लिए नीतीश जी के जाने पर तंज कसते हुए कहा कि नीतीश जी को पता है कि आरजेडी को जेडीयू से अलग बहुमत प्राप्त करने के लिए मोकामा जीतने के बाद अब सिर्फ तीन सीटें ही चाहिए।
सीएम नीतीश कुमार जी मिस्टर यू-टर्न के नाम से लोकप्रिय तो है ही, वे राजनीतिक दाव पेच में माहिर और घोर अवसरवादी व्यक्ति हैं। ये जेपी आंदोलन के जमाने से ही उनके साथी मित्र जानते हैं कि किस तरीके से लालू जी के खिलाफ कुंठा अभिव्यक्ति करते रहे, घूमते रहे और जेपी से उनकी शिकायत वे करते रहे। और कर्पूरी जी ने जब आरक्षण लागू किया तो पिछड़ा आरक्षण के खिलाफ वे पंपलेट छपवा कर पर्चा बंटवा रहे थे। अब उनको पता है कि आरजेडी को जेडीयू से अलग चार सीटें ही जरूरत है बहुमत के लिए, तो गोपालगंज में मोकामा में प्रचार करने से बहाना बना दिया। कुढ़नी की सीट आरजेडी की थी, दाव पेच करके ले लिया और कुढ़नी में प्रचार करने जा रहे हैं। देखिए, राजनीति में जब नीतीश कुमार जी कमजोर होते हैं तो वे चुप्पी साध लेते हैं, दम साध लेते हैं और जैसे ही उनको प्रोमिनेंस मिलता है तो वे अपना सातिर दिमाग भिड़ाने लगते हैं। तो नीतीश कुमार जी की पूरी राजनीति अब जो है वो छल प्रपंच और कहीं ना कहीं आरजेडी के मुकाबले खुद को और अपनी पार्टी को मजबूत बनाए रखने की कवायद है और मौका मिलेगा तो आरजेडी को भी ये धकियाने में, उससे बदला चुकाने में नहीं चुकेंगे, पीछे नहीं हटेंगे।
तो वहीं स्थानीय निकाय के चुनाव को लेकर हम प्रवक्ता डॉक्टर दानिश रिजवान ने कहा कि भाजपा के लोग नहीं चाहते हैं कि पिछड़ों को आरक्षण मिले।
देखिए, स्थानीय निकाय के चुनाव को लेकर के लगातार भारतीय जनता पार्टी की तरफ से बयानबाजी तेज हो रही है। वो नहीं चाहते हैं कि बिहार में पिछड़े अति पिछड़ों को हम स्थानीय निकाय में आरक्षण दे दें, लेकिन एक चीज मैं भारतीय जनता पार्टी नेतृत्व को बता देना चाहता हूं कि बिहार में पिछड़े और अति पिछड़े का आरक्षण कोई नहीं छीन सकता है। भारतीय जनता पार्टी के नेताओं में जितनी हैसियत और ताकत है लगा ले, लेकिन सूबे में स्थानीय निकाय का चुनाव हो के रहेगा और वो चुनाव पिछड़ों और अति पिछड़ों के आरक्षण के साथ होगा। किसी माए के लाल में हिम्मत नहीं है कि बिहार में पिछड़ा और अति पिछड़ा से उनका हक छीन ले और ये चुनाव स्थगित करवा दे।
बता दें कि स्थानीय निकाय के चुनाव को लेकर ऐलान हो गया है। दो चरणों में बिहार में नगर निकाय चुनाव होगा। पहले चरण का मतदान 18 दिसंबर को होगा तो वहीं इसके वोटों की गिनती 20 दिसंबर को होगी। वहीं दूसरे चरण का मतदान 28 दिसंबर को तो वहीं मतगणना 30 दिसंबर को होगी। पंजाब केसरी टीवी के लिए पटना से संजीव कुमार की रिपोर्ट।